झारखंड के रामगढ़ जिले के पतरातू प्रखंड में एक साल के बाद भी आरटीआई का जवाब नहीं मिल पाता है। इसे लेकर हमारे पत्रकार जयंत कुमार ने पतरातू के बीडीओ से सवाल जवाब किया। सुनिए क्या कहते हैं पतरातू प्रखंड के बीडीओ साहब।
व्यवस्था सरकार चाहती है आम जनजीवन को हर एक प्रकार की सुविधाएँ उसको आसानी से मिल सके। इसके लेकर के लिए हमारे इस प्रखंड के बीडीओ सतत क्रियाशील हैं और वह लगातार क्षेत्र की आम जनता के लिए सर्वसुलभ है। एक अधिकारी के रूप में नहीं, एक आम जनता की तरह सेवा भी दे रहे हैं। मगर बहुत सी ऐसी तकनीकी खामियां हैं, या कहें मैन पावर की कमी हो या कुछ अधिकारियों का कार्य प्रणाली है जो आदेश की अवहेलना कर देते हैं, चाहे आरटीआई हो, चाहे कोई भी सरकारी योजना हो जिसके ऊपर जांच का भी आदेश देते हैं तो सर साल भर में भी उसकी जवाब नहीं मिल पाता है। हम एक इसी तरह से आरटीआई का बात करेंगे, जो बीडीओ साहब यहाँ हैं, साल भर हो चुका है, उसका जवाब नहीं मिल पाता है। सर आखिर क्या कारण है सर, आप तुरंत कार्रवाई करते हैं, ऑन the spot करते हैं, लोगों को समाधान करने की बात करते हैं, लेकिन ये छोटा सा आरटीआई का जवाब नहीं मिल पाता है।
हम इसकी पहले जाँच कर लेते हैं कि कब कार्यालय से कि कब अप्लीकेशन आया था, उसका जवाब गया कि नहीं गया, जवाब गया तो कहाँ गया, कब गया, इसकी मैं जाँच कर लेता हूँ, उसके बाद कुछ हम इस मामले में बताऊँगा।
सर ये आवेदन भी दिया गया है आपके जो भुक्तभोगी है उसने आवेदन दिया है, लिखित दिया है और रिसीविंग भी किया गया है, और इस पर आपने कार्रवाई की भी बात कही थी और आप कार्रवाई भी कर रहे हैं, इसमें कोई दो बात नहीं है। मगर सर ये कब तक चलता रहेगा सर?
अब सबसे पहले हम थोड़ा सा कार्यालय से संपर्क कर लेता हूँ कि इसका जवाब गया है कि नहीं गया है और इसके बारे में आपको हम आश्वस्त करता हूँ।
ये ठीक है, हमारे प्रखंड विकास पदाधिकारी देवदत्त पाठक जी कार्य के प्रति गंभीर है, मगर एक बात तो हम ज़रूर कहेंगे, कहीं न कहीं मैन पावर भी है इनके साथ समस्या, और जो मेन भी है उसमें कुछ न कुछ कर्मचारी अवहेलना कर रहे हैं, जिसके कारण जो आम जनता की आवश्यकता है वह समय पर पूरा नहीं हो पा रहा है। मगर उम्मीद ज़रूर है कि सरकार की योजना समय पर वर्तमान प्रखंड विकास पदाधिकारी देवदत्त पाठक कार्य करेंगे। इसी उम्मीद, इसी लालसा के साथ सभी लोग हैं। अगर ऐसा नहीं होगा तो जनता सब कुछ बोलती है और समय पर जनता बोलने को तैयार है। जयंत कुमार, राष्ट्र समर्पण, रामगढ़।